Hello everyone, today we are going to studying chapter 1 integers. तो आज हम लोग Integers का हर एक टर्म को पहले समझेंगे, उसके बाद फिर इसको पढ़ेंगे। फर्स्ट है Natural नंबर। तो देखो, counting numbers are called, counting numbers are called, पहले हम लोग सब कुछ समझ लेते हैं, उसके बाद Integers के बारे में समझेंगे। Natural numbers, तो जितने भी काउंटिंग नंबर हैं, जैसे मान के चलिए <clears throat> 1 2 3 4 5 टू इन्फिनिटी, मतलब कि जहाँ तक लेके जा सकते हैं, मिलियन, करोड़, लाख, 10 लाख, वो सब क्या है मेरा Natural नंबर है, जिसको हम लोग काउंट कर सकते हैं। तो ये वेरियस टाइप्स ऑफ नंबर है, मैं इसको समझा रहा हूँ आपको। Integers इसके बाद समझेंगे हम लोग। उसके बाद आता है होल नंबर। Whole numbers, तो Whole numbers में क्या होता है, all natural number including zero, all natural numbers together with zero, together with zero, मतलब कि जितने भी Natural नंबर हैं, जितने भी Natural नंबर हैं उनके साथ जीरो जब लग जाए तो वो हो जाता है Whole number. क्या हो जाता है वो Whole number. जैसे 0 1 2 3 4 5 6, ये भी इन्फिनिटी। लेकिन होल नंबर और Natural नंबर का डिफरेंस क्या है कि देखिए, होल नंबर में ना जीरो इंक्लूडेड नहीं होता और होल नंबर में जीरो इंक्लूडेड होता है। यही चीज़ है Natural और होल नंबर, यही है कि Natural नंबर में जीरो इंक्लूडेड नहीं होता, होल नंबर में जीरो इंक्लूडेड होता है। उसके बाद Integers, Integers क्या होता है कि all natural number including zero, all natural numbers, all natural numbers zero and natural number भी होगा, जीरो भी होगा, and negatives of counting number, and negative, negatives of counting number, counting numbers are called integer. अब बात को समझिए Integers क्या है। नेगेटिव Integers क्या है, जितने भी Natural नंबर है, मतलब 1 2 3 4 5 से इन्फिनिटी, उसके बाद इंक्लूडिंग जीरो, यदि जीरो इंक्लूड कर दिए तो होल नंबर हो गया, and negatives of counting number, मतलब जीरो भी होगा, पॉजिटिव नंबर भी होगा और इसी का नेगेटिव भी होगा, मतलब negative counting number minus three minus four, तो इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, Integers. अब देखिए पॉजिटिव Integers क्या होता है? पॉजिटिव Integers, पॉजिटिव Integers जो पॉजिटिव हो, 1 2 3 4 5 6, यहाँ से एक्सेट्रा पूरा एकदम क्या है, ये पॉजिटिव इंटीजर है। आपको मैं बता दूं कि यहाँ प्लस ना रहने से ये नहीं है, देखिए 1 है और इसके पहले प्लस है, ठीक है ना, तो ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है। और यदि सिर्फ 1 ही है तो इसका मतलब कि ये पॉजिटिव है, इसका मतलब ये नहीं कि ये नेगेटिव है, ये भी पॉजिटिव ही है, क्योंकि किसी भी नंबर के पहले प्लस होता है लेकिन हम लोग लिखते नहीं है। हमेशा ध्यान रखिएगा, किसी भी नंबर के पहले प्लस होता है लेकिन हम लोग लिखते नहीं है। जिसमें माइनस नहीं रहेगा वो पॉजिटिव होगा, जिसमें माइनस रहेगा वही नेगेटिव होगा। <clears throat> दूसरा है negative integer, negative integers. Negative integers में क्या है, माइनस वन जिसमें नेगेटिव आ जाए, ठीक है, minus two, minus three, minus four etcetera. अब बात आया कि जीरो क्या है सर, जीरो क्या है? तो zero is an integer which is neither positive nor negative, neither negative और नॉर नेगेटिव। ये ना पॉजिटिव और ये ना नेगेटिव है, इसका ध्यान रखिएगा। जीरो ना ही पॉजिटिव है और ना ही नेगेटिव है। ये रहा हमारा पूरा टर्म डिफिनेशंस। अब हम लोग एडिशंस ऑफ Integers का कुछ रूल्स जानते हैं। एडिशंस ऑफ Integers, तो देखिए यहाँ से आप लोग को अच्छे से समझना है क्योंकि यहीं से एक्सरसाइज भी स्टार्ट है। देखिए रूल, पहला रूल क्या है कि इफ़ टू पॉजिटिव और two negative integers are added, यदि हम लोग मान के चलिए प्लस Integers और प्लस Integers को प्लस करते हैं, मतलब दो इंटीजर जो प्लस में है उसको प्लस करेंगे तो हमें क्या गेट होगा, एक प्लस इंटीजर ही गेट होगा। जैसे थ्री प्लस थ्री तो क्या मिला मुझे, सिक्स, और ये भी पॉजिटिव ही है। यदि पॉजिटिव प्लस पॉजिटिव करेंगे तो हम लोग को पॉजिटिव ही मिलेगा, ध्यान रखना है। और दूसरा क्या है, पहला एग्जाम्पल हुआ, दूसरा एग्जाम्पल है कि minus thirty one and minus twenty five, ठीक है, मान के चलिए minus thirty one and minus twenty five, तो यहाँ से ध्यान रखिएगा कि माइनस Integers को यदि हम लोग प्लस करते हैं इस किसी भी माइनस इंटीजर से, तो हम लोग क्या करेंगे, करेंगे तो प्लस, लेकिन साइन रखेंगे हम लोग किसका, माइनस का, ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे कि माइनस थर्टी वन plus minus twenty five, ठीक है ना। हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, करेंगे तो हम लोग ऐड करेंगे तो हम लोग एडिशन ही five one six three two five, लेकिन साइन जो रखेंगे वो किसका रखेंगे हम लोग, नेगेटिव का, क्योंकि दोनों का कॉमन साइन क्या है, माइनस है, इसलिए हम लोग इसका साइन रखेंगे। इसका हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग दो चीज़ का, कि प्लस को यदि हम लोग प्लस करते हैं, प्लस Integers को एक प्लस इंटीजर से ऐड करते हैं तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पर मेरा जो आंसर होगा वो प्लस होगा और साइन भी हमारा प्लस होगा। यदि हम लोग नेगेटिव Integers को प्लस करते हैं नेगेटिव इंटीजर्स से, तो हम लोग करेंगे क्या उस सिचुएशन में, करेंगे तो एडिशन, करेंगे क्या एडिशन, लेकिन जो साइन देंगे हम लोग वो क्या किसका देंगे, नेगेटिव का, किसका देंगे, नेगेटिव का। इस चीज़ को ध्यान रखना, ये पहला रूल था हमारा। दूसरा है कि रूल टू, कि यदि हम लोग एक पॉजिटिव, मतलब एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव को यदि हम लोग ऐड करेंगे, मतलब एक पॉजिटिव इंटीजर को यदि हम एक नेगेटिव इंटीजर से ऐड करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पर माइनस करेंगे, मतलब सब्ट्रैक्ट करेंगे, लेकिन साइन किसका देंगे, जो बड़ा होगा। साइन किसका देंगे, ग्रेटर का। साइन किसका देंगे, ग्रेटर का। कैसे देखें यहाँ पे, मान के लिए minus plus fifty, sorry fifty plus minus sixty, fifty plus minus sixty, तो देखिए फिफ्टी सिक्सटी, फिफ्टी और सिक्सटी माइनस करेंगे, प्लस माइनस माइनस करेंगे, ये क्या हो गया मेरा जीरो, ये तो सब्ट्रैक्ट होगा नहीं, तो नहीं होगा तो क्या करेंगे हम लोग, इसको हम लोग उल्टा कर देते हैं, सिक्सटी और फिफ्टी, तो ये माइनस में और ये प्लस में है, जीरो वन। अब देखिए बड़ा किस कौन है, सिक्सटी है, सिक्सटी का साइन क्या है, माइनस, तो हम लोग यहाँ पर माइनस देंगे। हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब मान के चले कि माइनस थर्टी, ठीक है, और प्लस फिफ्टी फाइव, ठीक है ना। अब क्या होगा, तो देखिए फिफ्टी फाइव माइनस प्लस क्या होगा, माइनस होगा, क्योंकि मैंने यहाँ पहले भी बताया है, ध्यान से समझिएगा। यदि माइनस Integers को हम लोग प्लस Integers से ऐड करते हैं तो वहाँ क्या होगा, माइनस होगा, लेकिन साइन किसका रहेगा, ग्रेटर का। साइन किसका रहेगा, हमेशा ध्यान रखिएगा, ग्रेटर का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए fifty five minus thirty five two, ठीक है ना, इसमें क्या है, ग्रेटर कौन है, फिफ्टी फाइव, तो फिफ्टी फाइव का साइन क्या है, प्लस, तो ये हो गया मेरा आंसर। ध्यान रखिएगा कि हमको जो साइन देना है वो किसका देना है, बड़े का देना है।
तो properties of addition of integers करेंगे कि जो एडिशन करेंगे हम लोग Integers का, उसकी क्या-क्या प्रॉपर्टी होगी। ठीक है, पहला है Closure प्रॉपर्टी। पहला क्या है? Closure property. Closure property of addition, closure property of addition पहला है। तो इसमें क्या होता है कि यदि हम लोग दो Integers का सम करेंगे, मतलब कि sum of two integers, integers यदि करेंगे तो वो ऑलवेज एक इंटीजर होगा, वो ऑलवेज एक इंटीजर ही होगा। जैसे मान के चलिए फाइव प्लस थ्री एट ही हो गया, इंटीजर ही है। माइनस फाइव प्लस थ्री तो क्या होगा, प्लस माइनस माइनस फाइव में थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू, और साइन किसका बड़ा है, फाइव का, फाइव का साइन क्या है, माइनस का, तो यहाँ माइनस दे दिए, तो ये भी तो इंटीजर ही है। तो हम लोग क्या पहला प्रॉपर्टी क्या बताता है, Closure प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन, यदि हम लोग दो इंटीजर को सम करेंगे तो मेरा इंटीजर ही गेट होगा। ठीक है, अब देखिए कम्युनिकेटिव प्रॉपर्टी ऑफ क्या बोलता है, कम्युनिकेटिव, तो commutative law of addition, commutative law of, of addition, commutative law of addition में क्या है कि if A and B are any integers, any two integers, then यदि ए और बी कोई भी Integers है तो A plus B equal to B plus A, मतलब कि ए प्लस बी को यदि हम जोड़ेंगे तो वो बी प्लस ए के बराबर होगा। मान के चलिए एक एग्जांपल देते हैं, ए का वैल्यू मान के चलिए टू है और बी का वैल्यू थ्री है, तो हम इस पे रखते हैं, यहाँ पर ए का पहले वैल्यू रखेंगे टू, फिर बी का वैल्यू रखेंगे थ्री, फिर इधर क्या रखेंगे, बी का वैल्यू क्या है थ्री, फिर ए का वैल्यू रखेंगे टू। तो देखिए थ्री और two five equal to five. ठीक है, तो क्या बोला था कि A plus B equal to B plus A, तो देखिए यहाँ पर मेरा दोनों तरफ ही खुला गया ना, ए प्लस बी और बी प्लस सी, तो यही है कम्यूटेटिव लॉ ऑफ एडिशन। उसके बाद है एसोसिएटिव लॉ ऑफ एडिशन। इसमें क्या है, Associative law of addition. Associative law of addition में क्या होता है कि a plus b under bracket plus c equal to a plus b plus c under bracket. मतलब a plus b को हम ब्रैकेट में रखेंगे और प्लस सी करेंगे और दूसरी तरफ a को बाहर रखेंगे और b plus सी करेंगे तो ये दोनों इक्वल होगा। कैसे होगा, इस पे भी हम लोग वैल्यू रखते हैं। मान के चलिए a हो गया दो, b हो गया थ्री और c हो गया फोर, ठीक है। तो हम a के जगह पे वैल्यू रख दिए टू, b के जगह पे वैल्यू रख दिए थ्री और इसको अंडर ब्रैकेट कर दिए, प्लस सी का वैल्यू क्या था फोर रख दिए। फिर a का वैल्यू क्या था टू प्लस b का वैल्यू थ्री प्लस सी का वैल्यू फोर और b plus c under bracket में था, कर दिए। तो थ्री और टू फाइव प्लस फोर, टू कर दिए प्लस फोर और थ्री सेवन हो गया। तो फाइव और फोर नाइन, सेवन और टू नाइन, तो देखिए दोनों तरफ इक्वल हो गया ना। तो यही था एसोसिएटिव लॉ ऑफ एडिशन। उसके बाद देखिए चौथा प्रॉपर्टी क्या है, एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी। मतलब कि यदि किसी भी Integers को हम ए से जोड़ेंगे, ध्यान रखिएगा, किसी भी इंटीजर को यदि हम लोग ए से जोड़ेंगे तो वो क्या हो जाएगा, मान के चलिए यहाँ पर से देखिए आप कि मान ए प्लस जीरो, ठीक है, और यदि हम लोग जीरो प्लस ए करेंगे तो मेरा ए ही आएगा।
Yes sir.
ध्यान से समझिएगा कि यदि हम ए प्लस जीरो करें फिर भी ए ही आएगा और जीरो प्लस ए करें तो फिर भी ए ही आएगा।
Yeah.
कैसे, मान के चलिए हम ए का वैल्यू रख देते हैं थ्री, क्या रख देते हैं थ्री, तो three plus zero equal to three ही आएगा और zero plus three equal to three ही आएगा।
Three. Yes.
यही है एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। इसके बाद देखिए एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स, वो तो एडिटिव आइडेंटिटी था, अब ये इनवर्स है। एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स, ये देखिए आइडेंटिटी में हम लोगों ने जीरो रखा था, इनवर्स में हम जस्ट उसका उल्टा रखेंगे, जस्ट उसका उल्टा रखेंगे, मतलब a plus माइनस ए, ए पॉजिटिव और ए नेगेटिव, मतलब ए ही को हम लोग पॉजिटिव भी रखेंगे, ए को ही हम लोग नेगेटिव ही रखेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, और नहीं तो हम लोग पहले ए को नेगेटिव रखेंगे और बाद में ए को पॉजिटिव रखेंगे तो फिर भी जीरो ही होगा। कैसे, अब देखिए, हमेशा ध्यान रखिएगा, यदि कोई भी नंबर प्लस और माइनस मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव में हो तो वहाँ पर जीरो हो जाएगा। वहाँ सिंपली तरीके से क्या हो जाएगा, जीरो। जैसे मान के चलिए ए का वैल्यू हम फाइव रखते हैं, फाइव प्लस और माइनस फाइव रखते हैं, तो देखिए plus minus plus minus minus five, तो फाइव माइनस फाइव जीरो हो गया ना, यही है। उसके बाद आगे देखिए माइनस फाइव प्लस फाइव, तो ये भी जीरो हो गया। तो एडिटिव इनवर्स में क्या कहता है कि सेम नंबर, कोई भी सेम नंबर, जैसे मान के चलिए फाइव सिक्स नाइन एट, यदि ये नेगेटिव में है और इसी का यही पॉजिटिव में भी है तो ये जीरो हो जाएगा। सेम नंबर पॉजिटिव और नेगेटिव में रहे तो वहाँ पर डायरेक्ट जीरो हो जाएगा। यही था मेरा एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। हम लोगों के समरी क्या है, क्या निकला हम लोग इतना दूर तक पढ़े तो, पहला A minus B equal to A plus minus B, ये दोनों इक्वल है। और दूसरा निकला कि A minus minus B equal to A plus B. देखिए इसको कैसे कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे प्लस माइनस माइनस हुआ तो यहाँ पर माइनस आ गया, और माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो यहाँ पर प्लस आ गया। यही था हमारा समरी। इसी से हम लोगों को आगे क्वेश्चन सॉल्व करना है।